नमो नमः। sanskrit nidhi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा आठ के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक संस्कृत रत्नम का षोडश पाठ देखेंगे, जिसका शीर्षक है yakshasya prashnah yudhishtrisya uttaram, अर्थात यक्ष के प्रश्न और युधिष्ठिर के उत्तर। तो आज के वीडियो में हम इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य दोनों देखेंगे। हम आगे बढ़ें उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि यदि आप इस पुस्तक से संबंधित पिछले पाठों के वीडियो देखना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो वहां जाकर आप उन पाठों को देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का पाठ। पहले देखते हैं इसका हिंदी अनुवाद। yakshasya prashnah yudhishtrisya uttaram, यक्ष के प्रश्न और युधिष्ठिर के उत्तर। यक्षः किम स्विद गुरुतरम भूमेः किम स्विद उच्चतरम च खात किम स्विद शीघ्रतरम वायोः किम स्विद बहुतरम तृणात्। यहाँ देखिए ये जो पद है किम स्विद शीघ्रतरम, शीघ्र लिखा है पर जब हम इसको अलग करेंगे ये द हो जाएगा और इसका श हो जाएगा, तो ये बन जाएगा शीघ्रतरम। शीघ्र अर्थात जल्दी, तेज। तो किम स्विद शीघ्रतरम इस प्रकार से हो जाएगा और यहाँ पर भी किम स्विद उच्चतरम इस प्रकार से। तो ये महाभारत से लिया गया प्रसंग है। यहाँ पर जब पांडव जो वनवास काल में रह रहे होते हैं तो तब वो युधिष्ठिर के जो चारों भाई होते हैं वे चारों ही चार पांडव जो होते हैं वे चारों पानी लेने के लिए जाते हैं एक तालाब के पास। वो तालाब एक यक्ष के अधीन होता है, तो वहां पर वे चारों ही मूर्छित हो जाते हैं यक्ष के प्रभाव के कारण। फिर युधिष्ठिर अंत में युधिष्ठिर जाते हैं तो वहां पर यक्ष युधिष्ठिर से प्रश्न करते हैं और युधिष्ठिर उन प्रश्नों का उत्तर देते हैं, तो यक्ष उन चारों को जीवित कर देते हैं। तो उसी उसी समय का ये प्रसंग है। तो यक्ष का प्रश्न है किम स्विद गुरुतरम भूमेः, अर्थात किम स्विद अर्थात कौन, गुरुतरम भारी, भूमेः भूमि से, कि भूमि से भारी कौन है। खात, ख कहते हैं आकाश को, तो खात अर्थात आकाश से किम स्विद कौन, उच्चतरम कौन ऊंचा है, अर्थात भूमि से भारी कौन है और आकाश से ऊंचा कौन है।
किम स्विद शीघ्रतरम वायोः, वायोः अर्थात वायु से, हवा से शीघ्रतरम तेज चलने वाला किम स्विद कौन है। तृणात बहुतरम किम स्विद, तृणात अर्थात तिनके से बहुतरम बलशाली या अधिक बल वाला किम स्विद कौन है। तो यहाँ पर देखिए गुरुतरम, उच्चतरम, शीघ्रतरम, बहुतरम, इन सब में तरप प्रत्यय लगा हुआ है, जो कि दो वस्तुओं के बीच में तुलना के लिए संस्कृत में प्रयोग किया जाता है। जैसे इंग्लिश में आप जो डिग्रीज पढ़ते हैं, कंपैरेटिव डिग्रीज, तो वैसे ही यहाँ पर दो वस्तुओं के बीच में जब आप तुलना करते हैं तो तरप प्रत्यय का प्रयोग होता है, और दो या दो से अधिक में, तीन या तीन से अधिक के वस्तुओं में तुलना करते हैं तो वहां पर तमप प्रत्यय लगता है। तो यहाँ पर ये इन सब में तरप प्रत्यय लगा हुआ है। तो यक्ष ने प्रश्न किया कि भूमि से भारी कौन है और आकाश से ऊंचा कौन है, वायु से तेज चलने वाला कौन है और तिनके से बहुतरम अर्थात अधिक बल वाला कौन है। युधिष्ठिरः, तो युधिष्ठिर ने क्या उत्तर दिया? माता गुरुतरा भूमि है, कि भूमि से भारी माता है, अर्थात माता भूमि से भारी है। खात पितोच्चतरस्तथा, यहाँ पर देखिए खात पितोच्चतर, यहाँ पर पिता उच्चतरः तथा, इस प्रकार से तीन पद हैं। पिता उच्चतरः तथा, स का विसर्ग हो जाएगा, तो पिता खात अर्थात आकाश से उच्चतरः ऊंचे तथा पहले आ जाएगा, तो वाक्य बनेगा इस प्रकार से कि माता भूमि से भारी है तथा और पिता आकाश से ऊंचा है, सबसे आकाश से ऊंचा है। दो वस्तुओं में तुलना हो रही है आकाश और पिता में, तो तरप प्रत्यय है। अब आगे है मनः शीघ्रतरम वातात, यहाँ पर देखिए एक पद है, इसमें दो पद दिए हुए हैं। वातात चिंता, ये च का त हो जाएगा, वातात चिंता, वात कहते हैं वायु को, ये वायु का पर्यायवाची शब्द है, हवा का, वायु, वात, पवन, ये सब हवा के पर्यायवाची हैं। तो मनः, अब यक्ष ने पूछा था कि वायु से तेज चलने वाला कौन है, तो मनः जो हमारा मन है वह वातात शीघ्रतरम, वायु से तेज चलने वाला है। अगला प्रश्न था कि तृण से अर्थात तिनके से अधिक बल वाला कौन है, तो चिंता तृणात बहुतरी, अर्थात चिंता तिनके से अधिक बल वाली है। युधिष्ठिर ने क्या उत्तर दिया कि माता भूमि से भारी है और पिता आकाश से ऊंचा है, मन वायु से तेज चलने वाला है, और चिंता तिनके से अधिक बल वाली है। यक्ष यक्ष ने अगला प्रश्न किया, मृतः कथम स्यात् पुरुषः, कथम राष्ट्रं मृतं भवेत्, श्राद्धं मृतं कथम वा स्यात्, कथम यज्ञः मृतो भवेत्। कि कथम कैसे पुरुषः मृतः स्यात्, कि कैसा पुरुष मृत हो, अर्थात कैसे पुत्र को, पुरुष को मृत कहा जाता है। कथम राष्ट्रम मृतम भवेत्, कथम अर्थात कैसा राष्ट्र मृत हो, अर्थात कौन सा राष्ट्र ऐसा है जिसको मृत कहा जाए। कथम श्राद्धम मृतम स्यात्, अथवा कौन सा श्राद्ध, श्राद्ध होता है जो मृत्यु के पश्चात जो होने वाला एक संस्कार विशेष होता है उसे श्राद्ध कहा जाता है। तो कौन सा श्राद्ध मृत हो, अर्थात कैसे श्राद्ध को मृत कहा जाए। कथम यज्ञः मृतः भवेत्, और कैसा यज्ञ मृत हो। फिर से देखिए कि कैसा पुरुष मृत हो, अर्थात किस प्रकार के पुरुष को मृत कहा जाए, मरा हुआ। मृत का अर्थ होता है मरा हुआ। तो किस प्रकार का पुरुष मरा हुआ हो, किस प्रकार का राष्ट्र मृत हो, किस प्रकार का श्राद्ध मृत हो और किस प्रकार का यज्ञ मृत हो। युधिष्ठिर, युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, मृतो दरिद्रः पुरुषो मृतम राष्ट्रम अराजकम मृतम श्रोत्रियम श्राद्धम मृतो यज्ञस्त्वदक्षिणः। तो यहाँ पर देखिए, पहले पदों को अलग कर लेते हैं। यहाँ पर राष्ट्रम अराजकम, राष्ट्रम का म हलंत हो जाएगा और अराजकम बनेगा। इसी प्रकार से मृतम का म हलंत अश्रोत्रियम। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए यज्ञः तु अदक्षिणः, इस प्रकार से तीन पद हैं। यज्ञः विसर्ग हो जाएगा, तु अदक्षिणः, यहाँ पर यण संधि हो गई है तु प्लस अदक्षिणः में। तो क्या उत्तर है युधिष्ठिर का कि दरिद्रः पुरुषः मृतः, दरिद्र पुरुष जो है वह मृत है। कि जब यक्ष ने पूछा कि किस प्रकार का पुरुष मृत हो, अर्थात किस प्रकार के पुरुष को मृत कह सकते हैं हम, तो जो दरिद्र पुरुष है वह मृत है। और किस प्रकार का राष्ट्र मृत है, तो अराजकम राष्ट्रम मृतम। अराजकम का अर्थ है बिना राजा का, अर्थात जिसका कोई शासक नहीं है, जिस राष्ट्र का, जिस देश का कोई शासक नहीं है वह मृत है। तो अराजकम अर्थात बिना राजा का, बिना शासक का राष्ट्र मृत है। मृतम अश्रोत्रियम श्राद्धम, श्रोत्रिय अर्थात ब्राह्मण विशेष का तो अश्रोत्रिय हो गया तो बिना ब्राह्मण के किया गया श्राद्ध मृत है। अर्थात ऐसा श्राद्ध जो बिना किसी ब्राह्मण विशेष के किया गया है, वह श्राद्ध मृत है। इसी प्रकार किस प्रकार का यज्ञ मृत है? अदक्षिण यज्ञ मृतः। दक्षिण अर्थात दक्षिणा और अदक्षिण अर्थात बिना दक्षिणा का यज्ञ मृत है। अर्थात ऐसा यज्ञ जिसकी कोई दक्षिणा नहीं दी गई है, वह यज्ञ मृत है। तो फिर से देख लीजिए इसको कि दरिद्र पुरुष मृत है और बिना राजा का या बिना शासक का जो राष्ट्र है वह मृत है और बिना ब्राह्मण के किया गया श्राद्ध मृत है और बिना दक्षिणा का यज्ञ मृत है, अर्थात मरा हुआ है। अगला है, यक्ष का प्रश्न है, तपः किम लक्षणम प्रोक्तम? तपः अर्थात तप का किम क्या लक्षणम लक्षण प्रोक्तम कहा गया है कि तप का क्या लक्षण कहा गया है? कह दमश्च प्रकीर्तितः और कह अर्थात क्या दमः दम प्रकीर्तितः बताया गया है और क्या दम को बताया गया है, अर्थात तप को क्या कहा गया है और दम को क्या कहा गया है। क्षमा च का परा प्रोक्ता और दूसरा क्षमा को क्या कहा गया है? काच ह्री प्रकीर्तिता और क्या ह्री कहते हैं लज्जा को और लज्जा को क्या परिकीर्तिता अर्थात बताया गया है, कहा गया है। तो यहाँ पर यक्ष ने तप, दम, क्षमा और लज्जा के लक्षण युधिष्ठिर से पूछे हैं कि तप को, तप का क्या लक्षण कहा गया है, दम को क्या बताया गया है और क्षमा का का क्या पराप्रोक्ता सबसे अधिक कहा गया है, अर्थात किसको सबसे बड़ी क्षमा कहा गया है और ह्रीच का परिकीर्तिता और लज्जा किसको कहा गया है। युधिष्ठिरः तपः स्वधर्म वर्तितत्वं मनसो दमनं दमः क्षमा द्वंद्व सहिष्णुतम सहिष्णुत्वं ह्रीर कार्य निर्वर्तनम। तपः स्वधर्म वर्तित्वम स्वधर्म वर्तित्वम अर्थात अपने धर्म में लगे रहना या अपने धर्म के लिए तैयार रहना तपः तप है। अपने धर्म के लिए तैयार रहना तप है। मनसो दमनम दमः, मन का दमन, अपने मन का दमन अर्थात उसको रोक लेना, मन को रोक लेना, क्योंकि हमारा मन बहुत ही चंचल होता है, तो उस मन का दमन दम है। क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वम, द्वंद्व को सहिष्णु अर्थात सह लेना या सह लेने की क्षमता क्षमा है। द्वंद्व को सह लेने की क्षमता क्षमा है। द्वंद्व अर्थात हमारे मन में जब किसी चीज के लिए दो रास्ते चलते रहते हैं, हमें ऐसा करना चाहिए, हमें वैसा करना चाहिए और हम किसी एक निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाते हैं तो वो द्वंद्व कहलाता है। तो वो जो द्वंद्व है उसको सहन करने की क्षमता क्षमा कही गई है। ह्री अकार्यम निवर्तनम, ह्री लज्जा और विसर्ग हो जाएगा और अगला जो शब्द है वो बनेगा अकार्य निवर्तनम। अकार्य अर्थात न करने योग्य कार्य से दूर रहना ह्री लज्जा को कहा गया है। अगला प्रश्न है, कः शत्रुर्दुर्जयः पुंसां कश्च व्याधिर अनन्तकः कीदृशश्च स्मृतः साधुरसाधु कीदृशः स्मृतः। कः शत्रुर्दुर्जयः कि कौन शत्रु दुर्जयः अर्थात अजेय है, पुंसाम पुरुषों का कौन सा शत्रु दुर्जेय है अर्थात कठिनता से जीतने योग्य है, अर्थात मनुष्यों का ऐसा कौन सा शत्रु है जो कठिनता से जीता जाता है। च और कह व्याधिर अंतक और कौन सा रोग अनंतक अर्थात अनंत है जिसका कोई अंत नहीं है, ऐसा कौन सा रोग है। कीदृशः स्मृतः साधु, कैसा साधु स्मृतः कहा गया है, माना गया है कि साधु कौन माना गया है और असाधु कीदृशः स्मृतः और असाधु कौन माना गया है अर्थात जो सज्जन नहीं है वो कौन माना गया है। यहाँ पर देखिए साधु असाधु दो पद हैं, जो र है उसका विसर्ग हो जाएगा और फिर इधर बन जाएगा असाधु। तो यक्ष ने प्रश्न किया कि पुरुषों का कौन सा शत्रु दुर्जेय है अर्थात आसानी से जीते जाने योग्य नहीं है और कौन सा रोग अनंत है, कैसा व्यक्ति साधु माना जाता है और कैसा व्यक्ति असाधु अर्थात असज्जन माना जाता है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया क्रोधः सुदुर्जयः, जो क्रोध है वह आसानी से दुर्जेय है अर्थात आसानी से जीतने योग्य नहीं है। क्रोधः सुदुर्जयः शत्रु, क्रोध रूपी शत्रु आसानी से जीते जाने योग्य नहीं है। लोभः लोभो, यहाँ पर देखिए शत्रुर लोभो, तो शत्रु विसर्ग हो जाएगा, फिर बनेगा लोभः। लोभः अर्थात लालच, लालच व्याधि अंतकः, लालच रूपी जो रोग है वह अनंत है अर्थात लालच का कोई अंत नहीं है। सर्वभूत हितः, सर्वभूत हित अर्थात सभी भूत कहते हैं प्राणियों को, सभी प्राणियों का हित करने वाला साधु, सभी प्राणियों का हित करने वाला साधु अर्थात सज्जन माना गया है। और निर्दयः असाधु स्मृतः, निर्दय अर्थात दया रहित अर्थात जिसमें दया नहीं है, निर्दयी निष्ठुर असाधु माना जाता है। फिर से देख लीजिए कि क्रोध रूपी शत्रु आसानी से दुर्जेय है और लोभ रूपी रोग अनंत है। सभी प्राणियों का हित चाहने वाला साधु माना जाता है और निर्दयी असाधु माना जाता है। निर्दयी अर्थात दयाहीन, दया रहित जो व्यक्ति है वह असाधु अर्थात असज्जन माना जाता है। अगला है किम स्थैर्यम ऋषिभिः प्रोक्तम किम च धैर्यम उदाहृतम स्नानम च किम परम प्रोक्तम दानम च किम इहोच्यते। किम स्थैर्यम ऋषिभिः प्रोक्तम, ऋषिभिः अर्थात ऋषियों के द्वारा किम क्या, स्थैर्यम, स्थैर्य कहते हैं स्थिरता को, तो ऋषियों के द्वारा स्थिरता क्या कहा गया है अर्थात स्थैर्य किसको कहा गया है, स्थिरता किसको कहा गया है। किम च धैर्यम उदाहृतम, और क्या धैर्य को बताया गया है। स्नानम च किम, स्नान क्या है, परम प्रोक्तम दानम च किम इह उच्यते, और प्रोक्तम, प्रोक्तम स्नानम के साथ आ जाएगा कि क्या बताया गया है, और दानम किम इह उच्यते, और दान किसको कहा जाता है। तो यहाँ पर स्थैर्य अर्थात स्थिरता, धैर्य, स्नान और दान, इन चार के बारे में पूछा गया है कि ऋषियों के द्वारा स्थिरता किसको कहा गया है और धैर्य किसको बताया गया है। स्नान और च लग जाएगा तो और स्नान किसको कहा गया है तथा दान किसको कहा जाता है। युधिष्ठिरः स्वधर्मे स्थिरता स्थैर्यम, स्वधर्मे अर्थात अपने धर्म में स्थिरता स्थैर्य है, अपने धर्म में स्थिर रहना, स्थित रहना ही स्थैर्य है। अब धैर्य क्या है? धैर्यम इंद्रिय निग्रह, इंद्रिय निग्रह अर्थात अपनी इंद्रियों को वश में कर लेना। जो हमारे पास पांच ज्ञान इंद्रियां और पांच कर्म इंद्रियां और जो एक हमारा मन है, इन जो इंद्रियां हैं इन सभी को अपने वश में कर लेना, अर्थात जैसा हम चाहें वैसा ही वे करें, इस हिसाब से। ऐसा नहीं कि चंचलता के वश हम उनके वशीभूत होकर कोई कार्य करें, वह नहीं। तो इन इंद्रियों को निग्रह अर्थात वश में कर लेना धैर्य है। स्नानम मनोमल त्यागो, मनोमल त्यागो अर्थात मानसिक, मन कहते हैं हमारा जो मन है उसकी मलिनता का त्याग ही स्नान है। ऐसा नहीं है कि हमने हम तो रोज स्नान करते हैं तो हम तो शुद्ध हैं, पर हमारे जो मन रूपी जो मलिनता है, हमारे मन में जो मलिनता है, उसका त्याग करना वास्तविक स्नान है। दानम वै भूत रक्षणम। भूत रक्षणम अर्थात प्राणियों की रक्षा करना ही दानम अर्थात दान है। फिर से देखिए कि अपने धर्म में स्थिरता स्थैर्य है, अपनी इंद्रियों को वश में कर लेना धैर्य है और मन रूपी मलिनता का त्याग करना स्नान है। वही ये एक अव्यय पद है जो निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होता है कि निश्चित रूप से भूत अर्थात प्राणियों की रक्षा करना ही दान है। अगला है यक्षः। यक्ष ने क्या प्रश्न किया? को अहंकार इति प्रोक्तः। उसने पूछा कि अहंकार किसको कहा गया है? कश्च दंभः प्रकीर्तितः। और दंभ किसको कहा गया है? दंभ क्या है? किम तद दैवम परम प्रोक्तम। और दैवम अर्थात परम दैव अर्थात भगवान किसको कहा गया है? किम च पैशून्यम उच्यते। और पैशून्यम किम च उच्यते। पैशून्य कहते हैं चुगली को। तो पैशून्य किसको कहा गया है अर्थात चुगली किसको कहते हैं? तो अहंकार, दंभ और परम देव और चुगली, ये चार चीजें इसमें पूछी गई है कि इन इनको क्या कहा गया है। तो युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, महाअज्ञानम अहंकार अहंकारः। महाअज्ञान अर्थात जो महान अज्ञान है वह अहंकार है। दंभो धर्मो ध्वजोक्षय। और दंभ क्या है? धर्म की ध्वजा का क्षय। धर्म रूपी जो ध्वजा है उसका क्षय करना दंभ है। दैवम दान फलम प्रोक्तम। दैवम अर्थात जो परम देव पूछा गया है वो है दान फलम, दान फल को कहा गया है। और पैशून्यम अर्थात चुगली करना क्या है? परदूषणम, दूसरों का दोष निकालना। चुगली क्या है? परदूषणम, दूसरों के दोष। तो अहंकार क्या है? महान अज्ञान अहंकार है। धर्म की ध्वजा का क्षय दंभ है और दान फल को दैव कहा गया है और परदूषणम अर्थात दूसरों का दोष पैशून्यम अर्थात चुगली करना है। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और ये है पाठ के अंत में आए हुए शब्दार्थ। अब है इस पाठ के अभ्यास कार्य, जिसमें पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। भूमेः गुरुतरम किम? माता। कः शीघ्रतरम वायोः? मनः। कथम राष्ट्रम मृतं भवेत्? अराजकम। कथम यज्ञो मृतो भवति? अदक्षिणः। तपः किम लक्षणम? स्वधर्म वर्तितम वर्तित्वम। किम स्थैर्यम ऋषिभिः प्रोक्तम? स्वधर्मे स्थिरता।
अगला प्रश्न है रिक्त स्थानानि पूरयत। पाठ से ही कुछ लिए गए हैं रिक्त स्थान, उनको पूर्ण करना है। मृतो दरिद्रः पुरुषः, मनसो दमनम दमः, लोभः व्याधि अनंतकः, स्नानम मनोमल त्यागो, पैशून्यम परदूषणम। अगला प्रश्न है, एतेषां शब्दानां विभक्तिं वचनं लिंगम च लिखत, अर्थात नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनका विभक्ति, वचन और लिंग आपको लिखना है, जो यहाँ लिख दिया गया है, यहाँ से आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, वाक्यानि शुद्धानि कुरुत, अर्थात कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनको शुद्ध करना है। जैसे पहला है, ऋषयः सह गच्छामि, ऋषियों के साथ जाता हूँ, तो सह के योग में तृतीया विभक्ति आती है तो रूप बनेगा ऋषिणा और शुद्ध वाक्य होगा ऋषिणा सह गच्छामि। इसी प्रकार क्रोधः सुदुर्जयम शत्रु, तो सुदुर्जय शत्रु का विशेषण है, तो विशेषण और विशेष्य में समान विभक्ति वचन होता है, तो यहाँ पर दुर्जयम के स्थान पर होगा सुदुर्जयः, तो वाक्य बनेगा क्रोधः सुदुर्जयः। अगला वाक्य है स्नानः मनोमल त्यागः। स्नान शब्द जो है उसमें ल्युट प्रत्यय है तो वो नपुंसकलिंग में चलेगा, तो स्नानम रूप बनता है, स्नानम मनोमल त्यागः। अगला प्रश्न वाक्य है गृहे जनाः आसीत, तो घर में लोग थे, तो आसीत जो है वो एक वचन का रूप है और लोग जो है बहुवचन है, तो बहुवचन का रूप बनेगा आसन, तो गृहे जना आसन, इस प्रकार से शुद्ध वाक्य बनेगा। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य। यदि आपको इस पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।